हेलो फ्रेंट्स आज हम जानेंगे कि बालों को ऐसा में सफेध होने से केसे रोके आश्कल की भागती दोड़ती जिंदगी में मानसिक तनाव दवायों की वज़े से कम उम्मर में ही कुछ लोगों के बाल सफेध हो जाते हैं इन सफेध बालों से बचने के लिए कहीं लोग रसायनों का इस्तिमाल करते हैं जिससे कहीं बार बाल और ज़्यादा सफेध हो जाते हैं लोगों के सामने आ रहे हैं इस परिशानी को देखते वे हम आज आपको बालो को काला करने के कुछ घरेलू तरीके बताने जा रहे हैं जिन्हें आप घर में इस्तेमाल करके अपने बालो को काला और घना बना सकते हैं तो friends वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल नेचुरल टिप्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साहती पास भी गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिल सकें तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं फस्ट पर है अध्रप को कद्दुकस से कसकर शहत के रस में मिला लें इससे बालों पर कम से कम हपते में दो बार नियमित रूप से बालों में लगाएं इससे धिरे धिरे बालों का सफेध होना कम हो जाएगा नेक्स्ट है बालों को सफेद होने से रोकने का एक और तरीका ये है कि आदा कप नारिल तेल या जेतुन के तेल को हलका गर्म करें इससे चार ग्राम कपूर मिला लें जब कपूर पूरी तरह से गुल जाये तो इस तेल से मालिश करें इसकी मालिश हफते में एक बार करें ये उपाय एक जादू की समान काम करेंगा नेक्स्ट है बालों को काला करने के लिए दही भी बहुत कारगर उपाय है इसके लिए दही के साथ टमाटर को पीस ले उसमें थोड़ा सा निम्मूरास और नीलगिरी का तेल मिला है इससे सिर की मालिश सता में दो बार करें इससे बाल अभी ही नहीं लंबी उम्रे तक काले और घने रहेंगे इसके लाव एक तरीका ये भी है कि लोकी को सुखा कर नारिल के तेल में उबाल लें इस तेल को चान कर बोतल में बढ़ लें इस तेल की मसाज करने से बाल काले हो जाएंगे नेक्स्ट है आउला आपने सुना ही होगा कि आउला बहुत फायदे मंद होता है और ये सही भी है इसली सुखे आउले को पाने में उबाले इस पाने को इतना उबाले कि वाया आधा रह जाए इसमें महंदी और निम्बूरस मिला कर बालो पर लगा है कहा जाता है कि इसा करने से ऐसमें बालो का सफेद होना बंद हो जाता है तो फ्रेंड्स ये तो आज का हमारा वीडियो बालो को ऐसमें सफेद होने से कैसे रोकें इन घरेलू उपायों को अपनागर आप समय से पहले अपने बालों को सफेद होने से बचा सकते हैं I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसे अपने friends relatives के साथ share करें इसे related कोई भी query आप मुझे पूछना चाहते हैं तो नीचे दिएगे comment box में लिखिये फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई